निर्गमन अध्याय 38 फिर उसने बबुल की लकड़ी की होमवेदी भी बनाई। उसकी लंबाई पांच हाथ और चवडाई पांच हाथ की थी। इस प्रकार से वह चवकोर बनी, और उचाई तीन हाथ की थी। और उसने उसके चारो कोनों पर उसके चार सिंग बनाए। वे उसके साथ बिना जोड के बने। और उसने उसको पीतल से मढ़ा। और उसने वेदी का सारा सामान अर्थात उसकी हंडियो, फावडियो, कटोरो, काटो और करचों को बनाया. उसका सारा सामान उसने पीतल का बनाया. और वेदी के लिए उसके चारो ओर की कांगनी के तले उसने पीतल की जाली की एक जंजरी बनाए, वह नीचे से वेदी की उचाई के मध्य तक पहुची और उसने पीतल की जंजरी के चारो कोनों के लिए चार कड़े ढाले, जो डंडो के खानों का काम दे, फिर उसने डंडो क बबुल की लकडी का बनाया और पीतल से मढ़ा तब उसने डंडो को वेदी की अलंगों के कडों में वेदी के उठाने के लिए डाल दिया वेदी को उसने तक्तों से खोकली बनाया और उसने हवदी और उसका पाया दोनों पीतल के बनाये यह मिलाप वाले तंबु के द्वार पर सेवा करने वाली महिलाओं के दरपनों के लिए पितल के बनाए गए। फिर उसने आंगन बनाया और दखिन अलंग के लिए आंगन के परदे बटी हुई सुक्ष्म सनी के कपड़े के थे और सब मिलाकर सव हाथ लंबे थे। उनके लिए बीस खंबे और इनकी पितल की बीस कुरसिया बनी और खंबो की घुंडिया और जोडने की चड़े चांदी की बनी और उत्तर अलंग के लिए भी सव हाथ लंबे परदे बने और उनके लिए बीस खंबे और इतनी पितल की बीस ही कुरसिया बनी और खंबो की घु अलंग के लिए सब परदे मिलाकर पचास हाथ के थे। उनके लिए दस खंबे और दस ही उनकी खुरसिया थी। और खंबों की घुंडिय और जोडने की छड़े चांदी की थी। और पुरब अलंग में भी वह पचास हाथ के थे। अंगन के द्वार के एक और के लिए पंद्रह हाथ के परदे और उनके लिए तीन खंबे और तीन खुरसिया थी। और अंगन के द्वार की दुसरी और भी वैसा ही बना था। और अंगन के दर्वाजे के इधर और उधर पंद्रह पंद्रह हाथ के परदे बने थे। और उनक अंगन के लिए तीन तीन खंबे और तीन ही तीन इनकी कुरसिया भी थी। आंगन की चारों ओर सब परदे सुक्ष्म बटी हुई सनी के कपड़े के बने हुए थे। और खंबों की कुरसिया पीतल की और घुंडिया और छड़े चांदी की बनी। और उनके सिरे चांदी से नीजनी और लाल रणके कपड़ों का और सुक्ष्म बटी हुए सनी के कपड़े के बने थे और उसकी लंबाई बीस हात की थी और उसकी उचाई आंगन की खनात की चवडाई के समार पाँच हात की बनी और उनकी लिए चार खंबे और खंबो की चार ही कुरसिया पीतल की बनी उनकी घुंडिया चांदी की बनी और उनके सीरे चांदी से मढ़े गए और उनकी छड़े चांदी की बनी और निवास और आंगन की चारो ओर के सब खुंटे पीतल के बने थे। साक्षी पत्र के निवास का सामान जो लेवियों की सेवकाई के लिए बना और जिसकी गिंती हारुन याजक के पुत्र इतामार के द्वारा मुसा के कहने से हुई थी उसका वर्नन यहां है। के गोत्रवाले अहिसा माक का पुत्र होली आब था, जो खोदने और काडने वाला और निले बेंजनी और लाल रंके और सुक्ष्म सनी के कपड़ेक में कार्चोब करने वाला निपुन कारिगर था। पवित्रस्थान के सारे काम में जो भेट का सोना लगा वह 29 किकार और पवित्रस्थान के शेकल के हिसाब से 703 शेकल था। और मंडली के गिने हुए लोगों की भेट की चांदी सौकिकार और पवित्रस्थान के शेकल के हिसाब से 1775 शेकल थी। अर्थात जितने 20 बरस के और उसके अधिक अवस्ता के गिने गए थे, वे 6,3,500 पूरुश थे। और एक-एक जन की ओर से पवित्रस्थान के शेकल के अनुसार आधा शेकल जो एक बेका होता है मिला। और वह सौकिकार चांदी पवित्रस्थान और बीचवाले परदे दोनों की कुरसियों के ढालने में लग गई। सौकिकार से सौकुरसिया बनी, एक-एक कुरसी एक किकार की बनी और 1775 शेकल जो बच गए उनसे खंबो की गुंडिया बनाई गई। और खंबो की चोटिया मढई गई और उनकी छड़े भी बनाई गई और भेट का पीतल सत्तर किकार और 2400 शेकल था। उससे मिलापवले तंबो के द्वार की कुरसिया और पीतल की वेदी, पीतल की जहांजरी और वेदी का सारा सामान और आंगन के चारो और की कुरसिया और उसके द्वार की कुरसिया और निवास और आंगन की चारो और के खंटे भी बनाए गए।